नमस्कार दोस्तों, जैसा कि अभी अभी आपने देखा होगा कि भारतीय टीम Tokyo Olympics में सेमीफाइनल के अंदर हार चुकी है बेल्जियम से पांच तीन से। ठीक है, हमने प्रयास अच्छा किया था और अभी भी हमारे पास मौका है कि हम ब्रॉन्ज मेडल जीत सकते हैं। लेकिन यहां पर आपके मन में एक सवाल आना चाहिए कि 1980 में जब भारत गोल्ड जीता था ओलंपिक्स के अंदर हॉकी में, यह हुआ था मॉस्को के अंदर, और वो भी ऐसा था कि कई सारे इंपॉर्टेंट टीम्स के द्वारा बॉयकॉट किया गया था, लेकिन स्टिल हम जीत गए थे 1980 में जो गोल्ड मेडल है। क्वेश्चन ये आता है कि उसके बाद से ऐसा क्या हुआ है हॉकी के अंदर जिसमें भारत का जो डोमिनेशन है वो खत्म हो चुका है। ऐसा क्या रूल्स में बदलाव किए गए थे? यहां पर मैं आपको कई प्रकार के रूल्स के बारे में बताने वाला हूं हॉकी के बारे में, जिसकी वजह से जो हॉकी के अंदर डोमिनेशन होता था और आज तक रिकॉर्ड है, भारत ने जितने गोल्ड मेडल जीते हैं, टोटल जितने मेडल जीते हैं, किसी भी टीम ने ओलंपिक्स के अंदर इतने मेडल नहीं जीते हैं। तो उसके बारे में हम डिटेल से चर्चा करेंगे, तो काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप StudyIQ को सपोर्ट करना चाहते हैं तो सिंपली वीडियो के नीचे आपको ज्वाइन का बटन दिखेगा, वहां पर क्लिक करना है और बहुत ही कम दाम पर आप StudyIQ को यहां पर सपोर्ट कर सकते हैं। चलिए देखते हैं कि सबसे पहले हम इसकी बात क्यों कर रहे हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया नाइनटीन एटीज़ के बाद से अगर आप देखोगे तो यहां पर हमें कोई बहुत ज्यादा सफलता नहीं मिली है हॉकी के अंदर। और स्पेशली आपको याद होगा 1983 में क्रिकेट में जब हमने वर्ल्ड कप जीता था, उसके बाद से काफी हद तक जो पलड़ा है, मतलब लोगों का जो झुकाव है वो क्रिकेट की तरफ हो गया था। और जब हम बचपन में भी थे, आपको याद होगा कि हमें तो शायद लगता भी नहीं था कि हमारा जो नेशनल गेम है वो क्या है, कई बार तो क्रिकेट लगता था क्योंकि इतना ज्यादा पॉपुलर हो गया था। लेकिन एक्चुअल में अगर आप देखिए तो जो हॉकी है उसमें हमारा हमेशा से डोमिनेशन रहा था। लेकिन यहां पर अगर हम बात करें 1980 में तो मॉस्को का जो ओलंपिक्स हुआ था, जैसा मैंने आपको बताया कि वहां पर कई सारे इंपॉर्टेंट टीम्स ने बॉयकॉट किया था, जिसकी वजह से डायरेक्टली हमें सेमीफाइनल भी नहीं खेलना पड़ा और हम फाइनल में यहां पर गोल्ड जीत गए थे। और उसके पहले 1972 में हमने सेमीफाइनल खेला था जो म्यूनिक ओलंपिक्स हुआ था वहां पर। और इसी की वजह से हमेशा जब भी बात होती है हॉकी की तो हम पिछले बार की बात करते हैं कि पहले हमारा कितना ग्लोरियस पास्ट हुआ करता था। और अभी तक अगर आप देखोगे तो आठ गोल्ड मेडल भारत ने जीते हैं। ये पूरा आप डिटेल देख सकते हैं यहां पर। 1928 से इसकी सिलसिला का शुरुआत होता है और वहां से गोल्ड जीतते गए हम लगातार। एक आप देख सकते हो one two three four five six, छह गोल्ड हमने यहां पर लगातार जीता। फिर यहां पर 1964 में गोल्ड और फाइनली 1980 में आखिरी गोल्ड हमारा आया था। और सेकंड नंबर पर जो टीम है ओलंपिक्स के अंदर गोल्ड जीतने वाली वो नेदरलैंड है और उन्होंने कितना जीता है, पांच गोल्ड जीते हैं। मतलब सबसे ज्यादा रिकॉर्ड अभी भी भारत का यहां पर बना हुआ है। तो क्वेश्चन ये आता है कि why did India lose its supremacy. तो देखिए कई सारे कारण हो सकते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि यहां पर जो भारतीय टीम है उसमें कई सारे प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, यहां पर हमने उसके ऊपर शायद ध्यान नहीं दिया, स्पोर्ट्स के ऊपर ध्यान नहीं दिया होगा, बहुत सारे कारण हो सकते हैं। लेकिन एक बहुत ही मेजर जो कारण अक्सर बताया जाता है जिसकी चर्चा होती है वो ये है कि कई सारे रूल्स में नाइनटीन सेवेंटीज के बाद बदलाव किए गए थे। आज तक इसमें कई सारे रिसेंट में भी अगर आप देखेंगे तो कई बदलाव किए गए हैं, जिसमें बताया जाता है कि भारत और पाकिस्तान पहले जिस चीज में माहिर हुआ करते थे उसमें अब उनको डिसएडवांटेज होने लग गया। जिस प्रकार के रूल्स लाए गए, जिस प्रकार की नई टर्फ पर जो हॉकी खेलने लगाया गया उसकी वजह से बताया जाता है कि हमारा जो डोमिनेंस था वो एक प्रकार से कम हो गया। नहीं तो पहले तो भारत और पाकिस्तान हमेशा यहाँ पर उच्च स्तर पर रहते थे हॉकी की अगर हम बात करें तो। और जो नया रूल्स आया है उसकी वजह से बताया जाता है कि जो पावर प्ले है उसको ज्यादा महत्व दी जाती है रादर देन स्किल। पहले हमारे पास स्किल में बहुत प्रतिभा होती थी, आज भी अगर आप देखोगे फील्ड वगैरह पर तो हम उतना ज्यादा दौड़ नहीं पाते हैं, शायद उतना थकावट हो जाता है। जैसे यूरोपियंस हो गए, ऑस्ट्रेलियंस हो गए, उनके पास काफी पावर होती है, क्षमता होती है, वो दौड़ लेते हैं लंबे समय तक। लेकिन हमारे पास क्या था ना, स्किल था, जो स्टिक से हम वर्क करते थे हॉकी के स्टिक से, और ध्यानचंद को कौन भूल सकता है। तो इतना ब्यूटीफुली यहां पर स्किल का वर्क किया जाता था, उसको एक प्रकार से पीछे छोड़ दिया गया। और जो पावर प्ले टाइप की चीजें होती हैं, एग्रेसिव पावर प्ले होता है, उस पर ज्यादा फोकस हो गया because of changes in the rules of hockey. तो यहां पर हम देखेंगे एक एक करके वो क्या चेंज थे। सबसे पहला यहां पर नो ऑफ साइड। देखो इसको मैं बहुत डिटेल में तो नहीं, लेकिन हाँ आपने फुटबॉल वगैरह देखा होगा, थोड़ा भी इंटरेस्ट रखते होंगे तो आपको पता होगा फुटबॉल में ऑफ साइड होता है। सेम उसी प्रकार से हॉकी के अंदर भी ऑफ साइड होता था। बहुत ही सिंपल तरीके से अगर मैं बताऊं तो सपोज इधर टीम ए है यहां पर और इस साइड टीम बी है, और टीम ए अटैक कर रही है अगर टीम बी के गोल में, तो यहां पर ऑफ साइड का सिंपल अर्थ होता है कि टीम बी का जो, जैसे टीम बी यहां पर क्या हो गई, डिफेंडर हो गई, और टीम ए क्या हो गई, अटैकर हो गई, मतलब टीम ए अटैक कर रही है बी की तरफ। तो यहां पर जो डिफेंडर है उसका जो सेकंड लास्ट प्लेयर है, मतलब कि एक तो गोलकीपर हो गया यहां पर, ठीक है, ये पहला प्लेयर, और जो सेकंड लास्ट प्लेयर है, जो सेकंड डिफेंडर है, उसके पीछे नहीं होना चाहिए। जो हमारा प्लेयर है ना यहां पर, ये जो अटैकर है टीम ए की तरफ से, वो सेकंड डिफेंडर के पीछे नहीं होना चाहिए। पीछे हो सकता है, लेकिन अगर बॉल उसको डायरेक्टली पास कर दी जाती है और तो उसको हम ऑफ साइड कह देंगे, मतलब कि यहां पर दूर से ही उसको डायरेक्टली बॉल पास कर दी गई और वो आराम से गोल मार सकता है यहां पर। तो पहले ऑफ साइड होता था हॉकी के अंदर भी, अब क्या है कि ये ऑफ साइड पूरी तरह से हटा दिया गया, जिसकी वजह से डायरेक्टली आप कह सकते हो कि यहां पर जो बॉल है वो किसी प्लेयर को भी यहां पर दिया जा सकता है, वो प्लेयर पूरे फील्ड में कहीं पर भी हो। और ये जो डी देख रहे हो ना आप, हाँ ये भी चीज आपको ध्यान रखना है कि जब भी हॉकी के अंदर गोल होता है पहले बॉल को डी में लाना होता है और डी से ही आप शूट कर सकते हो। अगर आप डी के बाहर से यहां से सपोज शूट करते हो तो वो गोल नहीं माना जाता है। तो ये ऑफ साइड का रूल पहले यहां पर क्या हुआ कि हटा दिया गया, जिसकी वजह से अगेन मैंने आपको बताया ना स्किल वर्क नहीं होता है। अब, अब आप सोच के देखो कि अगर ऑफ साइड हटा दिया जाता है, इसका मतलब पहले क्या होता था कि यहां पर स्किल वर्क दिखाना होता था, आपको अपने हॉकी स्टिक से ले जाना होता था यहां से पूरा पास करते करते, और तब जाकर आप वहां पर जाकर गोल कर सकते थे। ऑफ साइड हटने की वजह से क्या हुआ, कोई भी पर्सन डायरेक्टली यहां पर उसने बॉल भेज दिया यहां पे और सिंपली वो गोल कर सकता था। तो इसका मतलब यह हुआ कि जो स्किल हमारे पास होती थी हॉकी स्टिक से, वो दिखाने का जो एक एडवांटेज होता था वो यहां पर एक प्रकार से समाप्त हो गया, जो कि भारत के डिसएडवांटेज में गया, ऐसा एक्सपर्ट के द्वारा बताया जाता है। दूसरा मैं आपको एक और चीज बताता हूं, लॉन्ग कॉर्नर। बेसिकली क्या हुआ यहां पर आप देख पाओगे, ये हॉकी का सपोज स्टेडियम है, ये जो डी होता है ये 16 यार्ड होता है, उसके इधर आप देखिए तो एक लाइन आपको दिख रही होगी, इसको 24 25 यार्ड लाइन कहते हैं या फिर 23 मीटर का ये होता है, ठीक है। तो आप नॉर्मली क्या होता है कि फुटबॉल वगैरह में भी आप देखोगे तो जो डिफेंडर है, सपोज यहाँ पर टीम बी है, ये डिफेंडर है और उसने उसके पैर से लगकर या फिर हॉकी स्टिक से लगकर अगर बॉल इधर गई तो यूजुअली यहाँ से कॉर्नर से स्टार्ट होता है ना गेम, लेकिन हॉकी में रूल चेंज कर दिया गया, उसको बोल दिया गया कि नहीं, अब जो यहाँ से शुरुआत होगा, जो अटैक करेगा वो इस 25 यार्ड का जो लाइन है यहाँ से इसकी शुरुआत की जाएगी और इससे काफी आसानी हो गया। इसीलिए आज के डेट में आपको हॉकी के अंदर काफी गोल्स देखने को मिलते हैं। तो ये कुछ चेंज किया गया जिसकी वजह से अगेन जो स्किल वर्क होता है उसको डिसएडवांटेज हो गया और जो पावर प्ले की हम बात करते हैं वो यहाँ पर जो यूरोपियन ऑस्ट्रेलियन उनको फायदा मिल गया। तीसरा मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट नियम बताता हूं, वो है आपका ओवरहेड शॉट्स एट गोल। अब अगर आप देखोगे हॉकी के अंदर आजकल क्या होने लगा है कि दूर से एरियल शॉट दिया जाता है, स्कूप करके आपने देखा होगा ना, जो हॉकी स्टिक से खूब ऊंचाई से यहां पर मारा जाता है। तो पहले क्या था कि आप उसको पिक नहीं कर सकते थे, जब बॉल नीचे गिरेगा उसको तभी पिक किया जाता था। लेकिन आजकल एरियल जो शॉट है उसमें यह बोला गया है कि आप उस उस बॉल को कैच कर सकते हो, मतलब कि आप अपने पास पोजीशन रख सकते हो अगर बॉल कोई आपके पास आ रहा है। आ, ये ध्यान में रहना चाहिए कि आपके पास कोई दूसरा प्लेयर ना हो विद इन फाइव यार्ड्स। अगर प्लेयर नहीं है तो आराम से आप उस हॉकी स्टिक से उस बॉल को यहां पर लाकर आराम से गोल मार सकते हैं। कहने का मतलब ये हुआ कि अब एरियल शॉट्स ज्यादा देखने को मिला। अगेन यहां पर क्या देखने को मिल रहा है कि जो पावर प्ले है उसको ज्यादा तवज्जो दिया जा रहा है, रादर देन जो हमारे पास एडवांटेज होता था स्टिक के माध्यम से स्किल वर्क दिखाते दिखाते फिर हम गोल आराम से कर पाते थे। और ये जितने भी रूल्स हैं ना, मैं आपको क्या बताया कि 1970s 80s के बाद आपको देखने को मिलेगा। जैसे ऑफ साइड वाला रूल मैंने आपको बताया, इसको 1992 में जो है ऑफ साइड का रूल खत्म कर दिया गया था, अबॉलिश कर दिया गया था। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल मैं आपको बताता हूं यहां पर, दैट इज कि जो टर्फ है जहां पर हॉकी खेली जाती है उसमें एक बहुत बड़ा बदलाव किया गया। इनफैक्ट आई थिंक शायद 1975 के आसपास ये पूरा बदलाव किया गया था। मैं आपको बताता हूं कि हमारे पास जितने प्लेयर्स होते थे बचपन से, क्या हमारे पास फील्ड वगैरह है, कोई सिंथेटिक टर्फ तो होता नहीं था। आज के डेट में ये जो ग्रीन कलर और आप जो ब्लू कलर के ये सिंथेटिक टर्फ आप देख रहे हो, एस्ट्रो टर्फ टर्फ कहते हैं इसको। तो बेसिकली क्या होता था कि हमारे तो प्लेयर्स बचपन से ही जो फील्ड होता है, नॉर्मल फील्ड होता है, ग्रास वगैरह होती हैं, वहीं से सीख कर आते थे और बहुत ही हमारा अच्छा होता था उसमें प्रदर्शन। और उसमें आपको ध्यान रखना है वहां पर सतह जो है वो प्लेन नहीं होती है और हमारे पास जो सतह मतलब उसमें उबड़ खाबड़ हल्का फुल्का ऊपर नीचे देखने को मिलता था और उसमें हमारे पास महारत हासिल थी, काफी अच्छे से स्किल दिखाते हुए हम यहां पर गोल कर पाते थे। 1975 के बाद क्या होता है कि यहां पर चेंजेस कर दिए जाते हैं। बेसिकली जो नेचुरल ग्रास होती थी, नेचुरल टर्फ होता था, उससे हम आर्टिफिशियल ग्रास की तरफ आ गए और उसकी वजह से फिर जो आप कह सकते हो कि भारत को बहुत परेशानी होने लगी। हम, हम मैंने आपको बताया ना, हम बहुत लंबे समय तक दौड़ नहीं पाते, तो इसी की वजह से वहां पर क्या है ना कि हम, हम लंबे समय तक हमें एनर्जी नहीं बचती थी उतनी। और जैसे यूरोपियन की टीम है, जैसे बेल्जियम हो गया, आज हम जिससे हारे हैं बेल्जियम, वो यहां पर एडवांटेज में आ गई, वो काफी अच्छे से एस्ट्रो टर्फ पर काफी अच्छा उसका प्रदर्शन रहा। इसके अलावा यहां पर उनके फेवर में चला गया पूरा, उनको बहुत मेहनत नहीं करनी पड़ी उस पर सीखने के लिए। और स्पेशली यूरोपियंस, ऑस्ट्रेलियन, ये जो टॉल होते हैं, स्ट्रांग होते हैं, वो एस्ट्रो टर्फ के लिए काफी ज्यादा एडवांटेजेस था। और जब सब कॉन्टिनेंट में अगर आप देखोगे भारत और पाकिस्तान जैसी टीम वो यहाँ पर थक जाती थी, हार जाती थी और उसकी वजह से हमारा डिसएडवांटेज होने लगा। और उसी के बाद अगर आप देखिए तो जो भारतीय हॉकी का पतन है नाइनटीन एटीज़ के बाद से आपको काफी हद तक देखने को मिलेगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चेंजेस थे जो कि एक पड़ाव आप कह सकते हो, अ, हॉकी के अंदर। अ, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि कोई जानबूझकर भारत और, अ, भारत को या फिर पाकिस्तान को हरा-, हराने के लिए, देखिए चेंजेस ये नियम है, चेंजेस आते ही रहते हैं। कोई भी गेम आप क्रिकेट के अंदर देखो, टी ट्वेंटी आया, वनडे, मतलब कई सारे चेंजेस आ रहे हैं। अब तो यहाँ पर एक और नया फॉर्मेट आ गया है यूरोप के अंदर, हंड्रेड बॉल का फॉर्मेट आ गया है, ठीक है, टी ट्वेंटी से भी कम हो गया है वो आपका हंड्रेड, अ, जो है बॉल का फॉर्मेट है। इसके अलावा यहाँ पर कुछ और चेंजेस वगैरह हैं, जैसे कि पे-, आ-, आप, अ, ज्यादातर लोग अभी भी सोचते होंगे, जो चकदे का मूवी देखे होंगे और उसमें सत्तर मिनट की का जो पूरा स्पीच है बहुत फेमस हुआ था, तो अब सत्तर मिनट तो रहा नहीं है, अब क्या उसमें चेंजेस करके साठ मिनट कर दिया गया। पहले थर्टी फाइव, थर्टी फाइव मिनट्स का दो हाफ हुआ करता था, अब क्या है चार क्वार्टर हो गया है यहाँ पर पंद्रह पंद्रह मिनट का, और उसमें काफी हद तक एनर्जी मिल जाता है और, अ, अटैक करने का मौका मिल जाता है, आप ये कह सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर एक और चीज है कि जब डेडलॉक हो जाता है मैच में, मतलब दोनों के स्कोर सेम रहते हैं, सिक्सटी मिनट्स के बाद क्या है कि दोनों का अगर स्कोर सेम हुआ, ठीक है, सपोज दो दो की बराबरी हो गई। पहले क्या होता था कि यहाँ पर एक्स्ट्रा टाइम मिलता था, जैसे कि फुटबॉल में आज के डेट में भी अगर आप देखो तो एक्स्ट्रा टाइम मिलता है, लेकिन यहां पर अगर आप देखिए तो हॉकी के अंदर एक्स्ट्रा टाइम को हटा दिया गया, यहां पर डायरेक्टली शूट आउट में जाया जाता है, अ, जो पेनल्टी हम कहते हैं पेनल्टी। तो इनफैक्ट यहां पर जो पे-, अ, पेनल्टी स्ट्रोक है वो क्या है कि हटा दिया गया इसमें भी, मतलब पेनल्टी जब दोनों टीम के स्कोर बराबर हो जाएंगे तो वहां पर क्या है ना कि पेनल्टी स्ट्रोक के बजाय अब वन टू वन कर दिया गया। आप देख रहे हो यहां पर मैंने आपको दिखाया था ये डी वाला लाइन है, जो डी का दिखाया था ना सिक्सटीन यार्ड वाला, और ये पीछे जो लाइन दिखाया था मैंने आपको ट्वेंटी फाइव यार्ड वाला लाइन है। तो अब क्या होता है कि जब भी दोनों दो टीम के स्कोर इक्वल हो जाते हैं तो पहले पेनल्टी स्ट्रोक हुआ करता था, जैसे चकदे मूवी में भी आपने देखा होगा कि लास्ट में स्कोर इक्वल हो गया और इस तरह से डायरेक्टली शूट करना होता था, तो स्किल होती थी, यहां पर भी दिखाना होता था। अब क्या है कि गोलकीपर होता है यहां पर और 25 यार्ड लाइन से एक सिंगल प्लेयर आता है जो अटैक करता है और उसको आठ सेकंड के अंदर इस गोल के अंदर मारना होता है, ठीक है। तो काफी हार्ड हिटिंग अगर वो कर सके तो आराम से यहां पर गोल किया जा सकता है। और पहले जो ये वाला चीज होता था तो ये वाला नियम भी आपका हटा दिया गया। इसके अलावा एक और चीज मैं आपको बताता हूं, सब्सटीट्यूट। आपने देखा होगा लगातार जो है प्लेयर्स चेंज होते रहते हैं हॉकी के अंदर। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो एक प्लेयर थक गया तो तुरंत उसको अंदर बुला लिया गया, फिर दूसरा गया। तो ये जो सब्सटीट्यूट है, रोलिंग सब्सटीट्यूट, ये लगातार किया जाता है हॉकी के अंदर। तो अब इसके ऊपर कोई भी, अ, अ, लिमिट नहीं है, कैप नहीं है, कितने बार भी आप सब्सटीट्यूट कर सकते हो। तो ये भी एक चेंजेस हुआ। इसके अलावा ग्रीन कार्ड में यहाँ पर दो मिनट का सस्पेंशन हो जाता है अगर किसी प्लेयर को दिया जाता है। येलो कार्ड में यहाँ पर पांच या उससे ज्यादा मिनट का सस्पेंशन हो जाता है। तो ये कुछ चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। जहां तक अगर हम पंद्रह साल के पिछले बात करें तो जो हॉकी है, अगर भारतीय हॉकी की हम बात करें तो सबसे रॉक बॉटम हमें दो हज़ार आठ में देखने को मिला था, जब पहली बार हम यहां पर पहली बार ऐसा हुआ था नाइनटीन ट्वेंटी एट के बाद से जब हमने खेलना स्टार्ट किया था कि हम किसी ओलंपिक्स में क्वालिफाई भी नहीं कर पाए, और बीजिंग में एक ओलंपिक्स हुआ था, वहां पर हमारी हॉकी टीम गई भी नहीं थी, खेल भी नहीं पाए थे। उसके बाद हमने धीरे-धीरे इंप्रूवमेंट स्टार्ट किया। कॉमनवेल्थ गेम्स में हम यहाँ पर सिल्वर मेडल जीते दो हज़ार दस।
के जो भारत में हुआ था। एशियन गेम्स में हम यहाँ पर ब्रॉन्ज मेडल जीते 2010 की बात है। इसके अलावा यहाँ पर 2012 में फाइनली हम लंदन ओलंपिक्स में क्वालिफाई किए, ऑल्दो यहाँ पर ग्रुप स्टेज में हम सबसे लास्ट में रहे थे। जी हाँ, सबसे लास्ट में रहे। इसके बाद पाँच साल पहले रियो के अंदर 2016 में फिर से हमने क्वालिफाई किया और वहां पर खास बात यह थी कि जो वुमेन टीम है वो 36 साल के बाद क्वालिफाई की थी 2016 में। ठीक है, वुमेन टीम का भी मैं यहाँ पर जिक्र करना चाहता हूं। और ये इसके बाद अगर आप देखिए तो अब जाकर जो प्रेजेंट में टीम है हमारे पास मेन और वुमेन की, वो काफी हद तक अब धीरे धीरे स्ट्रांग हो रही है। स्पेशली वुमेन टीम में अगर आप देखोगे तो रानी रामपाल के नेतृत्व में जो खेला जा रहा है टीम के द्वारा, तो 2018 में वो एशियन गेम्स के अंदर सिल्वर जीते थे और इसके अलावा यहाँ पर वापस से टोक्यो में क्वालिफाई कर गए हैं। और भारत की तरफ से जो हमारे कैप्टन है मनप्रीत सिंह, बहुत ही अच्छा कर रहे हैं और हमारे कोच हैं इसमें ग्रैहम रीड, और तो इन लोगों के द्वारा अब काफी अच्छा कॉम्बिनेशन बन गया। और इसीलिए अभी का जो Tokyo Olympics में आप देखिए काफी बेहतर, पहली बार पिछले 40-50 वर्षों के बाद हम इतना अच्छा कर पा रहे हैं। ये बात अलग है कि आज बेल्जियम से हम हार चुके हैं, कोशिश करनी चाहिए कि अब वापस से यहाँ पर जो सेमीफाइनल है, जो जो आपका ब्रॉन्ज मेडल के लिए मैच होगा उसमें हम जीत सकें और वो ला सकें। अभी तो वुमेन का भी हॉकी बाकी है, कल देखना होगा कि वुमेन का कैसा परफॉर्मेंस रहता है। तो ये पूरा वीडियो था दोस्तों, आई होप कि कुछ समझ में आया होगा कि अक्सर ये जो चर्चा होती है ना रूल्स की, तो क्यों आखिरकार बोला जाता है कि भारत का डोमिनेशन खत्म हुआ, कौन से ऐसे रूल्स थे, वो मैंने आपको बताने की कोशिश की है। जाने से पहले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए, आपको बताना है कि जो ओलंपिक्स गेम है इन चार शहरों में कहां पर दो बार नहीं हुआ है। ठीक है, इनमें से तीन जगह ऐसा हुआ है कि दो बार हो चुके हैं, लेकिन इनमें से यहां पर दो बार नहीं हुआ है, ये आपको बताना है। इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप मुझसे जुड़ सकते हैं। और जैसा मैंने बताया, आप StudyIQ को सपोर्ट कर सकते हैं by simply clicking on the join button, और वहां पर बहुत ही कम दाम पे आप हमें सपोर्ट कर पाएंगे। तो आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.